तो वेल्कम बच्चो तुस्टडी इजी है तो आज हम आपके लिए लेकर आगे आज इसे से क्लास 10th बायलोजी का सबसे अच्छा चेप्टर सेंस ओर गन्स बहुत इजी चेप्टर है बच्चों अराम से फुलमाग स्कॉर कर सकते हो इस चेप्टर में से तो यार इसके आज कुछ different करते हैं बच्चों तो printed notes लेकर आएं आप इस बार हम लेकर आ गए है hand written notes यार बच्चों hand written notes को लेकर आया हूँ यार books में जो printed notes में आपको provide करता हूँ वो भी चेप्टर के provide करूँगा मैं एक दो दुन में लेकिन यार उसमें complete package नहीं मिलता आपक अगर मिल जाते हैं तो कई बार language difficult होती है और बड़े-बड़े बहुत होते हैं बच्चों तो यार आज मैं hand written notes लेकर आ गया हूँ और यार इस hand written notes को लिखने में पूरे notes को लिखने में इस chapter के मुझे कम से कम एक महीना लगा है तो आप इतना तो मैं guarantee कर ही सकता हूँ अगर आप मेरे hand written notes को पढ़ लोगे तो इस chapter में से जतने में question आएंगे तो आप उसको confidently confidently अराम से solve कर पाऊँगे और full marks अराम से लेकर आज होँगे इसलिए I can guarantee you that you can score full marks from this chapter if you learn these hand written notes very well तो बच्चों इन hand written notes को अगर आप पढ़ोगे तो यार 100% आपको chapter understand होगा concept आपके बनेंगे कैसे बनेंगे क्योंकि यार इन notes को मैंने ऐसे लिखी हुई lines में नहीं लिखा पैराग्राफ में नहीं लिखा इनको हमने flow charts में लिखा है इतने बड़िया understanding वे से लिखा है कि आप यार अगर इसको पढ़ोगे तो मज़ा आ जाएगा सारे concept clear हो जाएंगे और पढ़ने में जस बोरियत नहीं होगी तो बस चलो चलते हैं शुरू करते हैं वीडियो को फिर दिखाते हैं कैसे हैं notes हमारे बच्चों तो यह देखिए handwritten notes हमारे कुल मिलागा 10 pages के हैं यह इतनी मेहनत की है यार मैंने notes को लिखने में कि आप imagine नहीं कर सकते कोई भी question इसके बार से आ ही नहीं सकता concept को clear करने कि मैंने 100% कोशिश की अपना best दिया मैंने notes को बनाने में तो यार चलो देरी क्या है शुरू करते हैं notes को पढ़ना sense organs तो बच्चों first day of all sense organs होते क्या है the sense organs होते क्या है the organs that enable us to detect all the changes that occur in surroundings तो बच्चों यार जो organs हमारे शरील में जो organs हमें help करते हैं हमें यह आस पास की चीजों को detect करने में उन्हें हम sense organs कहें देते हैं sense organs दो types के तो नहीं होते बच्चों लेकिन हमारे syllabus में सिर्फ दो types के ही sense organs को discuss किया गया है in detail तो बच्चों in syllabus in syllabus हमारे sense organs कौन कौन से detailed हमारी discussion की गई है पहला eyes और दूसरा बच्चों ears तो eyes को बच्चों हम क्या कहते हैं पता ही होगा eyes को हम कहते हैं photo receptors क्या कहते हैं बच्चों photo receptors बच्चों एक second wait कीजिएगा इसको अन्हें कि हम एक लगा रगाकर और इसको उसको इसको phone receptors कहते हैं ears को और eyes को आइस जिससे हम देखते हैं मतलब photos को हम देखते हैं आइस से photo receptors तो बच्चों ऐसे आप memory कीज बना सकते इसफो पधे mr बच цвет के बारे में आइस क्या चीज आइस बॉल लाइक स्रक्चर है गेंद जैसे एक दिखने वाखा चरे चोटी बॉल लाइक स्रक्रेयर है जिसका डाजया मिटर नियर बडार होता है मैं इस में पढ़ा न बच्च बार ऊजया टूरे वार होतें 2 x radius होता है, तो इसका diameter जो होता है, diameter होता है, इसका 2.5 cm, बहुत छोटी सी ball होती है, और इसका second point, जो आपको याद रखना है, the eyes rotates with the help of 2 oblique and 4 rectus muscles, समझा रहे है बच्चों? question आजाता होता है, बच्चों, blanks, filling the blanks में आ सकता है, the eyeball rotates with the help of dash oblique and dash rectus muscles, तो क्या याद रखना है, बच्चों? 2 oblique and 2 rectus muscles से, बच्चों, हमारी जो eyes, आई बहला है, वो rotate कर पा रही है, देख सकते हैं न, उपर भी, नीचे भी, तो उसके वज़ा से, किसके वज़ा से? चार rectus की वज़ा से, और 2 oblique muscles की वज़ा से, अगला point बच्चों, जो important है, कि eyes की protection कैसे होती है? बच्चों, eyes की protection कैसे होती है, बच्चों, eyes बहुती soft part है, हमारे पूरी body का, इसको अगर थोड़ी सी भी चोट लग जाए, तो बस यह functioning इसके बंद हो सकती है, तो इसके protection भी होनी चाहिए, तो हमारी body में इसके protection बहुत ही बड़ी आतना से होती है, जो हमारा पहली protection कैसे हो हमारी पहला point है, जो हमारा वो है, एडिपोस tissues, एडिपोस tissues, तो यार एडिपोस tissues कहां पर होते हैं, एडिपोस tissues कहां पर होते हैं, बच्चों, below the eyeball, कहां पर होते हैं, बच्चों, below the eyeball, समझा रहा है बच्चों, एडिपोस tissues हमारी कहां पर होते हैं, below the eyeballs, और ये करते क्या है आफी आफ यह करेंगे क्या तो इसके दो में जो points है पहला prevents eyeball from a mechanical injury prevents the eyeball from a mechanical injury एक मिनट बच्चो color change करकर आपको बताते हैं prevents eyeball from a mechanical injury and prevents eyeball from a shock बहुत बार question आता है बच्चों board में आभी चुका है 3-4 बार तो कि which organ और which tissues of our body protects our eyes from shock बिजली के जटके से हमारी eyes को कौन बचाता है तो बच्चों क्या आ जाएगा अंसर हमारा एडिपोस tissues एडिपोस tissues तो बच्चों आगे देखते हैं अगला जो हमारी eyes को अगला जो organ है या अगला जो part है हमारा जो protect करता eyes को वो क्या है बच्चों eye lids eye lids को बच्चों सबको पता है न क्या होते हैं ये two movable lids होते हैं lids मतलब बच्चों एक मोटी सी जिसको हम कहते हैं जो यानि की mood बगरा सकता है ऐसी plate से like structure होता है जो foldable होता है तो उसको हम lids कहते हैं ये two movable lids होती है तो यार बच्चों इसके uses इसके यानि की functions क्या होते है अगर हमारी आख वगएरा में कोई मिट्टी वगएरा फज जाती है तो जब यह blink होती है तो वो dust particles जो है clear हो जाते है तो तो इट clean the eye by blinking और second it prevents the mechanical injury यह भी mechanical injury से प्रेवेंट करती है हमारी आई को तीसरा बच्चों आई ब्रोज आई ब्रोज बहुत important point रहता है आई ब्रोज क्या होता है बच्चों it prevents eye from dust sweat and rain water पानी यानि के गंदा पानी हमारी आईस में ना गुश सके sweat ना गुश सके पसीना ना गुश सके तो उससे हमारी यह प्रेवेंट करता है समाज में आ रहा है बच्चों very good तो बच्चों जो अगली चीज है हमारी वो है बच्चों eye lashes thick hairs prevent present on the margins of the eyeballs act as a strainers act as a बच्चों strainers की तरह यह act करते हैं strainer पता है छनी छनी की जैसे एक्ट करते हैं तो यह strainers मतलब यह करते क्या भईया strainers का क्या क्या क्याम होता है they do not allow foreign particles to enter into the eye बाहरली चीजों को अपनी अंदर में आख के अंदर आने नहीं देते और hair follicles of these eyelids open special oil glands that secrete lubricating liquid इस point को बच्चों याद कर लीजिए बहुत important point है बार बार कह रहा हूं इस point को हमने याद करना है बहुत important point है ठीक है बच्चों एक चीज लेक्रीमल ग्लैंड से question जरूर आएगा इसका आपके पूरे से लेबस में बच्चों कहीं पर भी discussion थोड़ा सा भी नहीं हुआ हुआ है एक छोटी से जगा पर आपका इस chapter में दिया हुआ है आपकी बुक में अभी अगर आप खोल कर देखोगे और एक question इसमें से पक्का आता ही आता है कि यार what are lacrimal glands या what is the function of lacrimal glands एक नमबर में question आएगा पका आएगा हर बार आता है इस बार भी आएगा तो क्या है बच्चों formation of tears समझा रहा है बच्चों सारी चीजे मजा आ रहा है ना पढ़ने में बच्चों notes में से handwritten notes में से मेरे तो यार आप आई के parts को discuss करते हैं हम detail में तो बच्चों इस notes में जो हमारा क्या क्या हमने याद करना है सारा इसके screenshot आप खीच सकते हैं नहीं तो PDF में आपको पडवाइड करना हूं नीचे description में link दिया हुआ है आप download कर सकते हैं PDF को बच्चों तो यार आप देखते हम sclera क् होता है स्क्लेर को क्या कहते है स्क्लेर कि हम कहते है sclerotic layer, क्या कहते हैं बच्छो sclerotic layer, समझ आ रहा है बच्छो sclerotic layer, तो बच्छो आयो आगे पढ़ते हैं, अब यार बच्छो आगे क्या हमने पढ़ना है, तो बच्छो मैंने यह जितने भी यानी की important important points है 1,2,3 और बड़ीया बड़ीया concept है, जो sclera के यह हमने लिख दिया है, तो यार आपको इसको याद करने पढ़ेंगे, मैं आपको important important points बता देता हूं, जिसके बिना की आपका गुजारह नहीं होने वाला, मतलब number नहीं आने व important, तो तीन तक तो आपको याद करने ही हैं बच्छों, और ये एक point बड़ीया से याद कर लीजे बच्छों, that cornea remains a life for 40 hours after death, और उसके बाद बच्छों क्या याद करना हमने, हाँ बच्छों ये पूरी की पूरी इसमें से यार question आ जाता है, इसके बड़ीया आपको concept कोई न सकता, conjectivity का, तो पढ़िये इसको, अभी बढ़िया बच्छों, pdf बाद में देखे का, इसको पहले याद कीजी अभी, मैं पहुत वीडियो को रोका हुआ है, मैंने याद कीजी इसको, कर लिया बच्छों याद, बहुत बढ़िया, अब koroid, koroid भी आइस का ही एक part है, आ और ये dark black color की होती है, यार इसमें बहुत सारी blood vessels होती है, जो की हमारी eye को nourishment प्रोवाइड करती है, और बच्छों इसके, अगर हम देखा जाए koroid, तो जो front of the eye, यार ये eye के हमारे front में ये expand करता है, और वहाँ पर बनाता है sillery body, sillery body बनाता है, तो यार, sillery body कहाँ पर होती है, lies at ear, जो sillery body है, वो junction पर होती है, यानि कि जहाँ पर koroid और iris जो हमारे meet करते हैं, वहाँ पर हम sillery body को पाते हैं हमारी eyes में, koroid का भईयो, बच्चा एक और बहुत ही important function, याद करना है फिर से, connected to lens by suspensory ligaments, आरा है समझ बच्चो, very good, तो अब sillery body देख लेते हैं, बच्चो क्या होता है, sillery body consists of sillery processes and sillery muscles, और pupil के बारे में तो आपको पता ही होगा, बच्चो पढ़ लिए यहाँ से, नोर्स आपको प्रवाइड करी दोंगा, इन description में, बच्चो रेटीना से भी एक question आ जाता होता है, कई कबार, लेकिन उतना शूर नहीं होता है, रेटीना से question आना है कि नहीं, तो इसको आप बढ़िया से पढ़ लिजे रेटीना को, क्या चीजा बच्चो रेटीना, सबको पता है, इन्नरमोस लेयर ओफ आई है बच्चा, और यह लाइट सेंसिटिव लेयर है बच्चो रेटीना, अगला बच्चो फोटो सेंसिटिव सेल, फोटो सेंसिटिव सेल ने, बच्चो पढ़ने वाली बात है, क्या है यह फोटो सेंसिटिव सेल, रेटीना के अंदर हमें बच्चों कुछ सेल्स मिलते हैं जो लाइट के रिस्पेक्ट में काम करते हैं मतलब अगर लाइट है तो वो सेल्स अगर लाइट है या नहीं है अगर light है तो कुछ cells काम करेंगे, अगर light नहीं है तो कुछ और cells काम करेंगे, तो यानि कि light के respect में काम करते हैं, तो ये दो types को होते हैं, roads and cones, roads में कौन सा pigment होता है बच्चों, rhodopspin, और cones में हमारा idospin, idopsin, rhodopspin और idospin, idosin, तो बच्चों यार इसको पढ़ लेगा आप, ब पढ़ लिया बच्चों, या पढ़ लिजी इसको, सब को आता यार, क्या कि roads डेम light में काम करते हैं, कौन से हमारे जब हमारी light होती है, जाजा यानि की, रोशनी में, धूप में खड़े हैं, तब काम करते हैं, तो या पढ़ लिजी इसमें से question पका आएगा एक, पढ़ लि लेंस क्या होता हैं, बच्चों, एक सेकंड बच्चों, अब लेंस क्या होता है, ये यार, इरिस के पीछे एक transparent, biconcave, crystalline body होती है, इसमें यार, ये suspensory ligaments को held करका रखता है, और जो इसको ciliary body से connect करका रखता है, लेंस को, बच्चों, इसके functions आप पढ़ लीजीए, यार, functions क आए, light को reflect करता है, रेटीना पर, या clear vision को देखने में help करता है, और near and distant objects को देखने में help करता है, by changing the focal length, distant object को अगर देखना है, फिर near object को देखना है, तो focal length है, change कर लग सकता है, अपने lens की, किसके मदद से, suspensory ligaments और ciliary muscles से, question बहुत बार आ चुका है, the lens can change its focal length or its size or its shape with the help of, क्या लिखेंगा बच्चों, suspensory ligaments and ciliary muscles, समझा रहा है बच्चों, क्या बच्चों, suspensory ligaments and ciliary muscles, समझा रहा है बच्चों, suspensory ligaments and ciliary muscles, तो बहुत बढ़िया बच्चों, अब आगे का करना हमने, chambers of five बच्चों याँ पढ़ लिजेगा सारा theoretical part है, अगर आपने screen source लेना है तो यार, low screen source लो, ले लिया, ले लिया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, तो यार, अब यहाँ पर हमारे notes खतम होते हैं, सारा cover हमने किया है, chapter पूरा का पूरा, अगर आपने ये chapter पढ़ लि तो मेरी guarantee, मेरी guarantee, कोई भी ऐसा question नहीं होगा, जो आपसे solve नहीं हो पाएगा, याद कर लो, print out निकल वालो, इसका PDF में आपको description में दे रहा हूं, PDF निकल वालो, इसका बच्चों, बहुत बहुत, बहुत helpful रहने वाला है, तो चलो, और इसका password बता देते हैं, बच्चों, पासवर्ड रखा हूँ हमने PDF का, पासवर्ड बता देते हैं आपको, वेट कीजिए एक मिनट, तो बच्चों, यह रहा हमारा password, क्या है, बच्चों, H-W-N-S-O-S-E-H, क्या है, बच्चों, H-W-N-S-O-S-E-H, समझा रहा है, बच्चों, H-W-N-S-O-S-E-H, क्या है, बच्चों, H-W-N-S-E-H, समझा रहा है, बच्चों, पासवर्ड, भरतेंगे पासवर्ड राम से, चलो फिर, अगर कोई दिक्कात आती है, बच्चों, कमेट कर सकते हैं आप नीचे, चलिए फिर, खतम करते हैं वीडियो का अपनी यहीं पर, तो फिर बाई अप्चों, समय किरे कर से, बच्चों, कर रहा है, बच्चों, बच्चों, भरतेंगे वीचे, भरतेंगे पासशर्ण, भरतेंगे और्प आती है, बच्चों, पासवर्दاج he sixky मैं, मुम्स, बच्चों, र Courtney Cay लंगे, बच्चों कर सकते हैं, इज पर विर, Serbia कर दोग зай हम ऐत